दोस्तो सब्सक्राइब करें माई स्मार्ट ओर्ल योटूब चैनल को और इस घंटे को दबाए हमारी लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि आप अपने फोन के नोटिफिकेशन बार को कुछ इस तरह का करें इसमें अपना फोटो लगा के इसे बहुत ही स्टाइलिस बनाया है तो आज के ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल और खास होने वाला है कि आप कैसे नोटिफिकेशन बार में अपना फोटो लगा कर किसी को भी दिखा कर मतलब चोहता सकते हैं कि भाई मतलब कोई भी देखेगा न तो पूछ उड़ेगा भाई आपने ये कैसे किया अब देख सकते हैं यहाँ पे नोटिफिकेशन में मेरी फोटो नजर आ रही है जो कि काफी अच्छी लग रही है अगर आप चाहते हैं ऐसा करना तो वीडियो को लाश्ट कर देना इसकी बिलकुल मत करना नहीं तो आप बिलकुल नहीं समझ पाएंगे तो चले दोस्तो वी निए वीडियो अप्लोड करूँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके साथी दोस्तो आपको यहाँ नीचे में आना है और आने के बाद आपको यहाँ प्यारा सा कमेंट कर देना है और कमेंट करके यहाँ से सेंड कर देना है उसके बाद दोस्तो आपको एक और काम क क्लिक करोगे ति यहाँ पे मिलेगा आपको डाउलोड एप लिंग यहाँ से आप इस एप्लिकेशन को बहुत ही आसानी से डाउलोड कर सकते हैं डाउलोड होने के बाद इंस्टॉल कर लेना है करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके फोन पर आएगा तो आपको इसे सबसे पहले ओपन कर लेना होगा ओपन करने के बाद आपको सबसे पहला काम जो करना है वो यह है कि यहाँ पे देखो आप जो ओफ लिखा हुआ है यह ओफ है भी तो हमें इसे सबसे पहले ओन कर देना है on करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ option नजर आएंगे तो आपको यहाँ first बला जो है right इसको permission इसकी allow कर देनी होगी तो यहाँ से हम इसे allow कर लेते हैं सारे permissions को तो दोस्तों हमने सारे permissions को allow कर दिया उसके बाद यहाँ done पर click कर देना है उसके बाद आप photo कैसे लगा सकते हैं चलिए सबसे पहले तो आपको जाना यहाँ से नीचे मैस है ऐसे नीचे जब आप जाओगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा custom background image इस पर आपको click कर देना है और आपको अपनी gallery से एक photo को ले लेना है तो चलिए मैं फड़ाफट से select कर लेता हूँ gallery से एक photo तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हमारा यहाँ पर photo आगया अब हमें इसे यहाँ crop जो लिखा हुआ है इस पर click कर देना है तो simply हम crop पर ऐसे click कर देते हैं यहाँ से हो गया